English में डाउट दोस्तों तो ज्वाइन कीजिए मुझे। मेरा नाम है Yash, मैं रिपेयर करूंगा आपके English के डाउट्स हिंदी में। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल English Workshop में। English Workshop में आज हम करते हैं vocabulary defining a person's age. तो व्यक्ति की जो उम्र होती है, कौन सी कौन सी क्या स्टेजेस होती हैं, उनको क्या कहा जाता है। तो शुरू करते हैं आज का सफ़र। सबसे पहले आपके लिए एक टेस्ट, तो आपको यहाँ पर बताना है कौन सी चॉइस आएगी। यहाँ पॉज ले सकते हैं, इनको आप देख सकते हैं। तो कुछ सेंटेंसेस ये हैं और कुछ सेंटेंसेस ये हैं और कुछ सेंटेंसेस ये हैं। तो इन शब्दों को देखना है। तो हो सकता है इनमें से बहुत से शब्द जो आपको बोलने ना आ रहे हों, कोई बात नहीं, ये सारे हम डिस्कस करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं अभी। तो टॉपिक है Vocabulary अ Person's Age. तो सबसे पहले इन्फेंट। इन्फेंट नाउन भी है, एडजेक्टिव भी है। तो हिंदी में इसका शिशु या लाल होता है। अ न्यू बॉर्न बेबी और वेरी यंग चाइल्ड, बहुत छोटे बच्चे को या पैदा हुए बच्चे को भी हम इन्फेंट कहते हैं। इसका दूसरा मतलब होता है न्यू एंड नॉट डेवलप्ड, जो विकसित ना हुआ हो। ये शब्द आया कहां से है? लैटिन के इन्फेंस से आया, जिसका अर्थ होता है बोल ना पाना, यानी अनेबल टू स्पीक या स्पीचलेस। तो जब छोटा बच्चा होता है, the patient has suddenly started behaving like an infant, तो मरीज ने अचानक एक बच्चे जैसा व्यवहार शुरू कर दिया है। There are no fewer than 50 infant schools in the city. तो इसमें इन्फेंट एडजेक्टिव के रूप में इस्तेमाल किया गया है, इन्फेंट स्कूल्स। तो इन्फेंट स्कूल्स जो बच्चों के स्कूल हैं वो इस शहर में 50 से कम नहीं है। Since this is an infant company, it hasn't given any profit yet. तो ये कंपनी अभी डेवलप्ड, विकसित नहीं हुई है, नई कंपनी है, इसने अभी तक कोई प्रॉफिट देना शुरू नहीं किया है। तो इस तरह से इन्फेंट शब्द का इस्तेमाल किया जा सकता है।
नेक्स्ट वर्ड है टॉडलर। तो टॉडलर ये भी नाउन होता है और इसका अर्थ होता है जिसने बच्चे ने अभी चलना सीखा है, डगमगा के जो बच्चा चलता है उसे हम कहते हैं। तो an infant who has recently learn to walk, एक से तीन साल के बीच में जो बच्चा होता है उसे टॉडलर कहते हैं, पर कहते तभी हैं जब वो चलना सीखता है। तो ये ओरिजिन कहाँ है? टू टॉडल, एक्चुअली वर्ब होती है टॉडल, इसका अर्थ होता है डगमगा के चलना, which means to walk unsteadily. तो जैसे she has two children, one goes to school and the other is a toddler. Hindi दे रखी आप पढ़ सकते हैं। और toddlers don't remain calm at a place. तो जो बच्चे चलना सीखते हैं यहाँ वहां उथल पुथल मचा के रखते हैं घर के अंदर। नेक्स्ट चाइल्ड, जो आपने सुना होगा, नाउन है बच्चा, छोटा। अ यंग ह्यूमन बीइंग, तेरह साल की उम्र तक बच्चा होता है। तो ये ओल्ड इंग्लिश ये जर्मेनिक वर्ड है, सी I L D, ये रूट वर्ड होता है इसका। Although she looks mature enough, yet her innocence reminds me of a child. Children are often fidgety. Fidgety यानी चंचल होते हैं बच्चे अक्सर। नेक्स्ट है टीनेजर, नाउन है, हिंदी में किशोर कहा जाता है इसे। A person who is between 13 and 19 years old. तो ओरिजिन क्या है? जो काउंटिंग होती है 13 से 19 तक, इन्हीं में टीन शब्द आता है, यहीं से टीनेजर लिया है। तो Juliet Capulet in Shakespeare's Romeo and Juliet was a teenager of 13 years. तो 13 साल की उम्र की थी उसमें जूलियट, जो रोमियो जूलियट सब जानते हैं। Teenagers think they are the smartest. तो इस उम्र में ये सोचते हैं कि हम जितना, हमारे जितना स्मार्ट कोई है नहीं। एडोलेसेंट, तो एडोलेसेंट नाउन है, हिंदी में इसे भी किशोर कहेंगे, लड़कपन वाली जो उम्र होती है। A person who is growing up to be adult, तो 13 से 19 इयर्स के बीच की उम्र यही एडोलेसेंट होती है, इसमें ग्रो करता है बच्चा। तो लैटिन से आया है एडी, एड का मतलब होता है टू और एल्सियर इसका मतलब ग्रो अप, बढ़ना। तो adolescents often face some inexplicable problems that are unintelligible to their parents.
जुवेनाइल नाउन है किशोर। A person who hasn't become an adult yet, तो जो अभी तक वयस्क नहीं हुआ है। और इस शब्द का इस्तेमाल औपचारिक और कानूनन कार्रवाई के लिए किया जाता है। तो ये शब्द है लैटिन के जुवेनिस से, जिसका अर्थ होता है a young person. Most of them who were found guilty were juveniles under the age of 16. Being a juvenile, he was forgiven. Vicenarian noun है, तो ये उम्र 19 के बाद शुरू होती है, 20 से 29 तक। तो a person who is between 20 and 29 years. तो फ्रॉम लैटिन विसनेरियस से लिया गया है, तो जिसका अर्थ होता है 20, 20। They who were selected for the expedition were all vicenarians. A vicenarian is perfect for the army. उसके बाद ट्रिसनेरियन, तो जाहिर बात है ट्राई वर्ड आया इसमें, तो तीन तो होगा। A person who is between 30 and 39 years. From Latin tricenarius से लिया गया है, इसका अर्थ होता है जिसमें 30 हो, 30। तो tricenarians lifestyle becomes different from vicenarians. A tricenarian chiefly focuses on money. Quadragenarian noun है, तो a person who is between 40 and 49 years. तो ये शब्द आया है लैटिन के क्वाड्राजेंटा से, जिसका अर्थ होता है 40, 40। One of my friends has become so weak that he looks a quadragenarian even in his 20s. Quinquagenarian. Quinquagenarian noun, तो ये होता है a person who is between 50 and 59 years. तो 50 से 59 साल के बीच का जो व्यक्ति होता है वो क्विंकेजेनेरियन। ये शब्द आया है लैटिन के क्विंकेजिंटा से, जिसका अर्थ होता है 50, 50। He has scored a half century of his life and today he has become a quinquagenarian. All the instructors are quinquagenarians here.
सेक्सोजेनेरियन तो नाउन है, a person who is between 60 and 69 years. तो 60 से 69 साल के व्यक्ति को हम सेक्सोजेनेरियन कहते हैं। लैटिन शब्द सेक्सोजेंटा से आया है, इसका अर्थ होता है 60, 60। The husband and wife are both sexagenarians and take a proper diet. Are your parents both sexagenarians? Septuagenarian, तो सेप्टू इसमें 7 आया है, तो person who is between 70 and 79 years. तो फ्रॉम लैटिन सेप्टुजेंटा यानी 70, 70 इसका अर्थ होता है। Although he is a septuagenarian, yet he has won the first prize for the best jogger. This bench is reserved for septuagenarians. Octogenarian, noun, a person who is between 80 and 89 years. तो फ्रॉम लैटिन से ऑक्टोजेंटा यानी जिसका अर्थ होता है 80, 80. The octogenarian looked his face in the mirror and felt nostalgic. Nostalgic का अर्थ होता है पुरानी यादों में खो जाना। The little boy was seen with an octogenarian. Nonagenarian. Nonagenarian noun, a person who is between 90 and 99 years. तो ये लैटिन शब्द नॉनाजेंटा से आया है, इसका अर्थ होता है 90, 90. The young never think that someday they will also become a nonagenarian. Does any nonagenarian live in your area? Centenarian, century, यहीं से शब्द बना है centenarian, a person who is 100 years old or above, 100 साल का उससे ऊपर। तो फ्रॉम लैटिन शब्द सेंटम से आया, इसका अर्थ होता है 100, 100। How many people live to be a centenarian in the world? Have you ever seen a centenarian? Next है डॉटेज। तो डॉटेज नाउन है, ये इसको हिंदी में सठियाई उम्र कह देते हैं। ऐसी उम्र, इतना बूढ़ा हो जाना जिसमें सोच समझ की शक्ति कम हो जाना। The period in life when one is too old to think clearly. तो फ्रॉम मिडिल इंग्लिश से डोट से शब्द आया है। डोट का अर्थ होता है मेंटल इलनेस और प्लस एज, उम्र।
There was no one who could take care of him in his dotage. People need extra care in their dotage. तो ये सारे शब्द जितने भी हैं इंपॉर्टेंट है। न्यूज़पेपर्स जो लोग पढ़ते हैं उनमें ये सारे वर्ड्स आते हैं और ये सारे के सारे वर्ड्स सभी तरह के एग्जाम्स में आते हैं। तो लेते हैं वही टेस्ट, सारे सेंटेंसेस। तो one who is in his or her thirties, तो थर्टीज में आना क्या कहलाएगा? क्या कहलाएगा वो व्यक्ति? Tricenarian. One who has become complete 25 today is, क्या होगा वो? Vicenarian. One who has crossed his her 90 but hasn't become 100 yet is, क्या होगा वो? Nonagenarian. One who has just learned to walk is, अभी अभी सीखा चलना, toddler. One who is pardoned by the court for being immature, तो उसे हम जुवेनाइल कहते हैं कोर्ट की लैंग्वेज में, क्योंकि टीनेजर भी वही होता है, एडोलेसेंट भी वही होता है, लेकिन कानूनन भाषा में जुवेनाइल का इस्तेमाल करते हैं। One who is in his her eighties, तो कौन होगा एटीज में? Octogenarian. The period in life when one becomes too old to think clearly, कौन सी एज होती है वो? Dotage. One who has celebrated the half century of his her life today is, आधी सेंचुरी मार ली है जिंदगी की, पचास साल का हो गया है, तो वो quinquagenarian. One who has seen a complete century in his, his her life, तो पूरी सेंचुरी जिसने देख ली है, एक सदी देख ली है पूरी, तो सौ साल का तो हो गया होगा, centenarian. One who is in his her sixties, तो जो सिक्सटीज में चल रहा है, sexagenarian. One who has crossed his her 70 but hasn't become 80 yet, तो कौन होगा वो? Septuagenarian. Our coach is around 45, so he is 45 साल का है, तो कितना होना चाहिए? Quadragenarian, 40s में चल रहा है। The children are celebrating their uncle's 58th birthday today, तो he is quinquagenarian.
One who is between 90 and 99, तो क्या होगा वो? नॉनाजेनेरियन। तो one who has become 28 today तो इज विसेनेरियन। तो ये थे कुछ एक शब्द एज को बताने वाले। सारे शब्द इंपॉर्टेंट हैं, ये मैगजीन्स, न्यूज़पेपर्स और एग्जाम्स में रेगुलर आते रहते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं और इस टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या सजेशन हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उनके जवाब दूंगा। और नई टॉपिक के साथ नई क्लास में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हैव ए नाइस टाइम।